हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हो? होप करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, जीके जीएस की स्पेशल क्लास में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस क्लास में हम लोग सॉल्व करेंगे जीके जीएस का प्रैक्टिस सेट पूरे 50 प्रश्नों को हम लोग इस वीडियो में सॉल्व करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप लोग 50 में से 20 प्रश्न सही करते हैं तो आपकी जीके जीएस की तैयारी बहुत ही अच्छी है और आप लोग इस एग्जाम को बहुत ही अच्छे नंबरों से निकालेंगे। यहाँ पे डेली क्लासेस का टाइमिंग देख सकते हैं, डेली टाइम से आप लोग क्लास को देख लिया करें। डेली सुबह 9 बजे आपकी सामान्य ज्ञान की क्लास चलती है और इसी टाइमिंग पर आपकी करंट अफेयर की भी क्लासेस चलती हैं। करंट अफेयर की टोटल 10 क्लास हो गई हैं, उन क्लासेस को अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो जाके देखिए। एंड 1:30 बजे Hindi की क्लास चलती है, शाम 6:30 बजे सब्जेक्ट एबिलिटी एंड रीजनिंग की क्लासेस चलती हैं। इन क्लासेस को नहीं देखें तो जाके देखिए, प्ले लिस्ट में आप लोग जाके देख सकते हैं बिल्कुल फ्री में, ठीक है। चलिए, सबसे पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ गया है। एक बार फिर से सभी को गुड मॉर्निंग। सभी लोग पहले प्रश्न का जवाब देंगे कि अलकनंदा और भागीरथी नदी का संगम बनता है रुद्रप्रयाग में, कर्णप्रयाग या देवप्रयाग या नंदप्रयाग। बताएं सब लोग। गुड मॉर्निंग सभी को भाई, गुड मॉर्निंग। अलकनंदा और भागीरथी नदी का जो है संगम जो बनता है ये बनता है देवप्रयाग में, ठीक है, देवप्रयाग में होता है। पहला का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। यहाँ पे सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से आपको मिलान करना है। चलिए थोड़ा सा कम कर दे रहा हूँ, अब मिलान करिए आप लोग। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलान करिए। तो यहाँ पे खतलिंग ये आपका जो है उत्तराखंड के जो है टिहरी जिले में स्थित है, ठीक है, और ये ग्लेशियर भिलंगना नदी का स्रोत है, ठीक है। इसका बताइए नामिक का, इसका चला जाएगा पूर्वी रामगंगा में, जोहार घाटी का ट्रेल पास में चला जाएगा एंड इसका वैजनाथ का गोमती में चला जाएगा, ठीक है। तो दूसरा का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए ए वाला, चलिए आगे चलते हैं। गढ़ केसरी के नाम से जो व्यक्ति प्रसिद्ध हैं वह हैं कौन? बताएं सब लोग। गढ़ केसरी के नाम से जो व्यक्ति प्रसिद्ध हैं वह हैं कौन? तीसरा का जवाब देने का प्रयास करेंगे। आंसर सोचने का ज़्यादा समय चाहिए तो आप लोग वीडियो को रोक भी सकते हैं और सभी लोग हर प्रश्न का जवाब देंगे। सब लोग, गढ़ केसरी के नाम से जो प्रसिद्ध व्यक्ति था वह है कौन? तो वो थे अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा, जो कि ऑप्शन में नहीं है तो अलग से आप लोग नोट कर लीजिएगा, ठीक है। अनुसुईया, क्या नाम था? अनुसुईया, अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा, अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा, नोट कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए, ये उत्तराखंड के थे। आगे चलते हैं। टिहरी राज्य की जो है भारतीय संघ में विलीनीकरण का वर्ष क्या है? 1920, 1932 या 1949 या 2000? बताएं सब लोग। टिहरी राज्य का भारतीय संघ में विलीनीकरण का वर्ष है।
उन्नीस सौ उनचास। ध्यान रखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चौथा का जितने भी लोग यहाँ पे सी जवाब दिए उनका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए, अजमल आमिर कसाब को जो है फांसी किस दिन दी गई थी? सन तो याद होगा कुछ लोगों को, बट डेट नहीं याद होगी, तो डेट भी आप लोग नोट कर लीजिएगा। 21 नवंबर 2012 को जो है कसाब को फांसी दी गई थी। ये एक आतंकवादी था पाकिस्तानी, ठीक है। पांचवा का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, बद्रीनाथ धाम उत्तराखंड के किस जिले में स्थित है? ऑप्शन देखिए, फिर आप लोग बताइए, बद्रीनाथ धाम उत्तराखंड के किस जिले में स्थित है? ये आपका चमोली जिले में है, ठीक है। चलिए इसको आपको मिलान करना है। एक तरफ यहाँ पे लेखक का नाम है और पुस्तक का नाम है, तो कौन सी पुस्तक किस लेखक की है आपको बताना है। इसी तरह मिलान कर लीजिए, यहाँ पे ऑप्शन देख सकते हैं आप लोग। चलिए मिलान करिए सब लोग। सेवन का जवाब देने का प्रयास करेंगे। आंसर सोचने का ज़्यादा समय चाहिए तो आप लोग वीडियो को रोक भी सकते हैं। देखिए अकबरनामा अबुल फजल की है, ये मैंने आपको बता दिया, बताइए सब लोग। एंड यहाँ पे तबकाते ए अकबरी ये निजामुद्दीन अहमद की है, और अमुक्त माल्यदा ये कृष्णदेव राय की है। बचा आपका राजतरंगिणी ये कल्हड़ का है, ठीक है। तो सातवां का जो है आपका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, सी वाला, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, इसको आप लोग अलग अलग नोट कर लीजिएगा, ठीक है। अकबरनामा इसमें बहुत पूछा जाता है और राजतरंगिणी भी बहुत पूछा जाता है, ठीक है। चलिए, अशोक किस राजवंश से संबंधित है बताएं सब लोग। Very very most important question आपके एग्जाम के लिए। अशोक किस राजवंश से संबंधित थे? वर्धन, कुषाण या गुप्त या इनमें से कोई नहीं। तो ध्यान रखना अशोक जो है मौर्य वंश से संबंधित है, जो कि ऑप्शन में नहीं है, तो मौर्य वंश आप लोग नोट कर लीजिएगा। ऑप्शन डी वाला इनमें से कोई नहीं आपका सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, निम्नलिखित में से कौन सी लड़ाई 1527 ईस्वी में बाबर और राजपूतों के मध्य लड़ी गई थी? बताएं वो कौन सी लड़ाई है जो 1527 ईस्वी में बाबर और राजपूतों के मध्य लड़ी गई थी। पानीपत का प्रथम युद्ध तो आपका जो है 1526 में हुआ था। बताएं सब लोग वो कौन सा युद्ध था जो 1527 में लड़ा गया था और राजपूतों के मध्य लड़ी गई थी। नाइन का जवाब देने का प्रयास करेंगे तो वो था खानवा का युद्ध, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। और पानीपत का द्वितीय युद्ध 1556 में हुआ था और 1761 में पानीपत का तृतीय युद्ध हुआ था, ठीक है। ये अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच हुआ था, ये अकबर और हेमू के बीच हुआ था, ये बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में हुआ था, ठीक है। चलिए, आर्यभट्ट और वराह मिहिर किसके समय में थे? गुप्त के, चोल के या मौर्य के या इनमें से कोई नहीं। टेन का जवाब देने का प्रयास करेंगे। आंसर सोचने का ज़्यादा समय चाहिए तो आप लोग वीडियो को रोक भी सकते हैं। आर्यभट्ट और वराह मिहिर किसके समय में थे? तो ये थे, ध्यान रखना, नोट कर लीजिएगा, गुप्त के।
गुप्त के समय में थे, ठीक है, आर्यभट्ट और वराह मिहिर। टेन का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, देख सकते हैं। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलाना है। देखिए जितने भी भारत के पड़ोसी देश हैं उनकी संसद का नाम, ठीक है, वहाँ के राष्ट्रपति, वहाँ के प्रधानमंत्री कौन है, वहाँ की राजधानी क्या है, ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। जैसे जापान की संसद का नाम क्या है, कल ही मैं बताया था, डाइट है, ठीक है। रूस की संसद का नाम है ड्यूमा, अफगानिस्तान की सोरा और यूएसए की ये आपका कांग्रेस हो जाएगा। तो अलेवन का जो है आपका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, नोट कर लीजिएगा अच्छे से, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। आप लोगों से एक प्रश्न है, पाकिस्तान की संसद का नाम क्या है? कमेंट बॉक्स में सभी लोग छाप देंगे पाकिस्तान की संसद का नाम क्या है। चलिए, और भारत की संसद का नाम संसद ही है। चलिए, निम्न में से किस प्रकार की तरंगों का प्रयोग रात्रि में देखने वाले उपकरणों में किया जाता है? किस प्रकार की जो है तरंगों का प्रयोग रात्रि में देखने वाले उपकरणों में किया जाता है? तो वो है इंफ्रारेड तरंग, ठीक है। ट्वेल्व का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और साथ ही इस क्लास में हम लोग बात करेंगे UP B.Ed Entrance Exam 2023 के बेस्ट बुक के बारे में, जो कि है चक्षु प्रकाशन की बुक। आप लोग इस बुक का कवर पेज देख सकते हैं। कला वर्ग की स्टडी गाइड बुक है। इसमें आपको सामान्य ज्ञान, Hindi, रीजनिंग, सब्जेक्ट एबिलिटी के जो है क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएंगे। सत्ताईस से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, छः सॉल्व पेपर आपको देखने को मिल जाएंगे दो हज़ार सत्रह से बाईस तक के, ठीक है। पूरा थ्योरी वाइज दिया गया है। यह पुस्तक हर हाल में पुस्तकों से, अन्य पुस्तकों से श्रेष्ठ है। एस आर आर पब्लिकेशन की बुक है, यहाँ पे नीचे देख सकते हैं। एग्जाम पैटर्न के बारे में यहाँ पे दिया गया है एंड यहाँ पे इसकी विषय सूची आप लोग देख सकते हैं। सामान्य ज्ञान का सिलेबस देख सकते हैं, Hindi का देख सकते हैं, रीजनिंग, English, कला वर्ग एंड यहाँ पे दो हज़ार बाईस का पेपर भी लगाया गया है। हर क्वेश्चन का सोल्यूशन भी आपको इस बुक में देखने को मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, यानी कि एक क्वेश्चन में आपका चार से पाँच क्वेश्चन तैयार होगा। और गाइड के अलावा चक्षु प्रकाशन की जो है प्रैक्टिस सेट की बुक भी आती है, तो आप लोग इनकी प्रैक्टिस सेट की बुक ले सकते हैं। और भी अच्छी तैयारी के लिए उनतालीस से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, छः सॉल्व पेपर, पंद्रह प्रैक्टिस सेट आपको अलग से देखने को मिलेंगे। तो दोनों पुस्तकें हर मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाएंगी। ऑनलाइन भी आप लोग इसे ऑर्डर करके घर बैठे मंगवा सकते हैं। इस वीडियो के description बॉक्स में लिंक दे दिया हूँ। अगला प्रश्न आप लोग देख सकते हैं, निम्न में से कौन सा विस्फोटक की तरह प्रयोग किया जाता है? फास्फोरस ट्राइक्लोराइड या मर्क्यूरिक ऑक्साइड या ग्रेफाइट या नाइट्रोग्लिसरीन। बताएं निम्न में से कौन सा विस्फोटक की तरह प्रयोग किया जाता है। थर्टीन का जवाब देने का प्रयास करेंगे। आंसर सोचने का ज़्यादा समय चाहिए तो आप लोग वीडियो को रोक भी सकते हैं। आंसर सोचने का अगर आप लोगों को ज़्यादा समय चाहिए तो आप लोग वीडियो को रोक भी सकते हैं और फटाफट वीडियो को लाइक कर देंगे। दो हज़ार तेईस में बेहतरीन अंकों के साथ अगर आपको बीएड में एडमिशन लेना है तो education with Sahil YouTube channel को सब्सक्राइब करके जुड़ जाएँ। इस चैनल से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। तो नाइट्रोग्लिसरीन का जो है विस्फोटक की तरह प्रयोग किया जाता है। थर्टीन का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। भारत में animal welfare board of India का मुख्यालय कहाँ स्थित है? बताएं सब लोग।
भारत में जो है animal welfare board of India का मुख्यालय कहाँ स्थित है? अहमदाबाद, चेन्नई, हैदराबाद या इनमें से कोई नहीं। तो इसका देखिए जो मुख्यालय है, ध्यान रखना, नोट कर लीजिएगा, चेन्नई में है। ठीक है, 14 का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सभी को गुड मॉर्निंग भाई, वीडियो को लाइक करो, बहुत ही कम लाइक है, 200 लाइक क्रॉस करो फटाफट। चलिए, जब 1833 ईस्वी में राजा राम मोहन राय का निधन हुआ तब ब्रह्म समाज का नेतृत्व किसने संभाला था? बताएं सब लोग। जब 1833 ईस्वी में राजा राम मोहन राय का निधन हुआ तब ब्रह्म समाज का नेतृत्व किसने जो है संभाला था? ऑप्शन देखिए, फिर आप लोग बताइए। 15 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। तो उस समय ब्रह्म समाज का जो नेतृत्व संभाले थे देवेंद्र नाथ टैगोर संभाले थे। ठीक है, 15 का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, प्रसिद्ध हजारा राम मंदिर किसके शासनकाल में बना था? बताएं सब लोग। प्रसिद्ध हजारा मंदिर किसके शासनकाल में बना था? ये बना था कृष्णदेव राय के शासनकाल में। ठीक है, 16 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। ये हजारा राम मंदिर कहाँ पे है? कर्नाटक में है, कर्नाटक राज्य में है, हम्पी में। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न चलते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, निम्न में से किसने सन 1936 में इंडिपेंडेंस लेबर पार्टी की स्थापना की? इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी की स्थापना किसने की? Doctor B R Ambedkar ji है किए थे इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी की स्थापना 1936 में। ठीक है, चलिए गुड मॉर्निंग भाई। प्रकाश संश्लेषण एक क्रिया है जिसमें क्या होता है? बताएं सब लोग। प्रकाश संश्लेषण एक क्रिया है जिसमें क्या होता है? तो ध्यान रखना, इसमें जो है कार्बन डाइऑक्साइड का अपचयन होता है। 18 का जितने लोग यहाँ पे सी जवाब दिए उनका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। विश्व में सबसे अधिक उगाई जाने वाली अन्न की फसल कौन सी है? विश्व में सबसे अधिक उगाई जाने वाली अन्न की फसल कौन सी है? वो है चावल। ठीक है, चलिए 19 का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। वीडियो को लाइक करो और इसकी जो है फ्री में पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें। टेलीग्राम चैनल का नाम है education with sahil. इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया हूँ। अप्सरा किसका नाम है? अप्सरा जो है किसका नाम है? बताएं सब लोग, अप्सरा किसका नाम है? ये न्यूक्लियर रिएक्टर का नाम है अप्सरा। ठीक है, 20 का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। अप्सरा जो है भारत द्वारा निर्मित एक जो है पहला न्यूक्लियर रिएक्टर है, ध्यान रखना। ठीक है, अगला प्रश्न, मालगुडी डेज किसने लिखी थी? कतई जहर वाला प्रश्न है, स्टार लगा के नोट कर लेना। और इस वीडियो में मैंने जितने भी क्वेश्चंस लिए हैं सारे के सारे सिलेक्टेड क्वेश्चंस लिए हैं जो एग्जाम में हर वर्ष रिपीट होते रहते हैं। तो मालगुडी डेज किसने लिखी थी? आर के नारायण। आर के नारायण की ये बहुत ही फेमस पुस्तक है। 21 का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, यहाँ पे देख सकते हैं। पुंड्रवर्धन भुक्ति कहाँ स्थित है? पुंड्रवर्धन भुक्ति कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है उत्तरी बंगाल में। ठीक है, 22 का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्न में से किस केंद्र शासित प्रदेश में न्यूनतम जनसंख्या घनत्व है? किस प्राकृतिक प्रदेश में न्यूनतम जनसंख्या घनत्व है?
बताएं सब लोग, किस प्राकृतिक प्रदेश में, बताएं सब लोग, किस केंद्र शासित प्रदेश में न्यूनतम जनसंख्या घनत्व है? ये है अंडमान निकोबार में, ठीक है। 23 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, हुमायूं नामा के लेखक कौन है? कतई जहर वाला प्रश्न है, स्टार लगा के नोट कर लीजिएगा। अकबर नामा की तो अबुल फजल मैंने आपको बता दिया। हुमायूं नामा के जो लेखक हैं नोट कर लीजिएगा, गुलबदन बेगम। 24 का ये आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ये हुमायूं की बहन थी गुलबदन बेगम, ठीक है। चलिए, और फारसी भाषा में इसको जो है लिखा गया था हुमायूं नामा को, ठीक है। चलिए, ए वाला आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, उपग्रह की परिधि में पृथ्वी के सबसे निकट आने वाला बिंदु कहलाता है क्या? 25 का जवाब दें। उपग्रह की परिधि में पृथ्वी के सबसे निकट आने वाला बिंदु कहलाता है पेरजी कहलाता है। क्या कहलाता है? पेरजी। चलिए, लोकसभा का पीठासीन अधिकारी कौन होता है? 26 का जवाब दें। लोकसभा का पीठासीन अधिकारी कौन होता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए, सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। लोकसभा का पीठासीन अधिकारी होता है तो लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष दोनों होते हैं। 26 का सी वाला आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। स्पीकर और डिप्टी स्पीकर दोनों होते हैं। चलिए, सूर्य से आने वाली घातक पराबैंगनी किरणों को अवशोषित करती है। ये क्वेश्चन तो कई बार एग्जाम में करवा चुका हूँ। 27 का जवाब देने का प्रयास करेंगे, रट गया होगा आपको ये प्रश्न। तो पराबैंगनी किरणों को अवशोषित करती है ओजोन, ठीक है। 27 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, निम्न में से कहाँ के शासक को तालिकोटा के युद्ध में विजयनगर के विरुद्ध लड़ने के लिए संघ में शामिल होने हेतु आमंत्रित नहीं किया गया था? निम्न में से कहाँ के शासक को तालिकोटा के युद्ध में विजयनगर के विरुद्ध लड़ने के लिए संघ में शामिल होने हेतु आमंत्रित नहीं किया गया था? 28 का जवाब दें सब लोग। गुड मॉर्निंग सभी लोग, वीडियो को लाइक करो, फटाफट वीडियो को लाइक करो। तो बरार के शासक को 28 का जो है आपका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। संघनन प्रक्रिया घटित होती है जब क्या होता है? बताएं सब लोग। संघनन प्रक्रिया घटित होती है जब क्या होता है? जब सापेक्ष आर्द्रता 100% एवं अधिक हो जाती है, ठीक है, ध्यान रखना। 29 का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसे जैविक खाद के रूप में प्रयुक्त किया जाता है? निम्नलिखित में से किसे जैविक खाद के रूप में प्रयुक्त किया जाता है? एजोला को जैविक खाद के रूप में प्रयुक्त किया जाता है। 30 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। हाइग्रोमीटर से मापा जाता है क्या? हाइग्रोमीटर से मापा जाता है क्या? बताएं सब लोग। 31 का जवाब देने का प्रयास करेंगे।
वायु के वेग को जो है मापा जाता है बैरोमीटर से, और वातावरणीय आर्द्रता को यानी कि वायुमंडलीय आर्द्रता को जो है हाइग्रोमीटर से मापा जाता है। थर्टी वन का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए, हिमालयन गजेटियर के प्रसिद्ध ब्रिटिश लेखक कौन थे? ऑप्शन देखिए फिर आप लोग बताइए। हिमालयन गजेटियर के प्रसिद्ध ब्रिटिश लेखक कौन थे? ई एटकिंसन थे। थर्टी टू का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए, गूगली शब्द किस खेल में प्रयुक्त किया जाता है? कतई जहर वाला प्रश्न है, सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। गूगली शब्द किस खेल में प्रयुक्त किया जाता है? तो गूगली शब्द का प्रयोग क्रिकेट में किया जाता है, ठीक है। थर्टी थ्री का सी ए वाला आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए, सिलेंडरों में भरकर खाना पकाने वाली गैस की आपूर्ति किस रूप में की जाती है? ठोस के रूप में, घोल के रूप में, या गैस के रूप में, या तरल के रूप में? सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। सिलेंडरों में भरकर खाना पकाने वाली गैस की आपूर्ति किस रूप में की जाती है? तरल के रूप में की जाती है। थर्टी फोर का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कुचिपुड़ी नृत्य कहाँ से उत्पन्न हुआ? कुचिपुड़ी नृत्य कहाँ से उत्पन्न हुआ? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। थर्टी फाइव का जवाब देने का प्रयास करेंगे। आंध्र प्रदेश का है, कर्नाटक का यक्षगान याद रखना, ठीक है। चलिए, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड को मिलान करना है आपको। यहाँ पे हड़प्पाई स्थल है, कौन सा हड़प्पाई स्थल किस राज्य में है ये आपको बताना है। तो ऐसे ही आप लोग नोट कर लीजिए। जैसे मांडा, मांडा आपका कहाँ पे है? जम्मू कश्मीर में है और चेनाब नदी के किनारे है। दैमाबाद आपका महाराष्ट्र में है, कालीबंगा राजस्थान में है, राखीगढ़ी आपका हरियाणा में है। तो ऐसे ही आप लोग नोट कर लीजिएगा। थर्टी सिक्स का जो है आपका इसमें जो है सी वाला करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और सबको नोट कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए, कालीबंगा का जो अर्थ होता है वो काली चूड़िया होता है, ठीक है। चलिए, बंगाल की खाड़ी में अंतः समुद्री कटक है, वह किस नाम से जानी जाती है? बंगाल की खाड़ी में अंतः समुद्री कटक है, वह किस नाम से जानी जाती है? नाइन्टी ईस्ट कटक के रूप में जानी जाती है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। राष्ट्रीय नदी संरक्षण निदेशालय भारत सरकार में किस मंत्रालय के अंतर्गत है? राष्ट्रीय नदी संरक्षण निदेशालय भारत सरकार में किस मंत्रालय के अंतर्गत है? तो यह है पर्यावरण एवं वन मंत्रालय के अंतर्गत। थर्टी एट का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? बताइए कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? थर्टी नाइन का जवाब देने का प्रयास करेंगे। तो यहाँ पे ये वाला आपका नहीं सही है, भिलंगना गोमो ग्लेशियर दिया गया है जो कि ये खतलिंग ग्लेशियर से निकलती है, ठीक है। चलिए, बहुत ही अच्छे। भारत रत्न पदक के फलक पर क्या अंकित रहता है? बताएं क्या अंकित रहता है? भारत रत्न के पदक के फलक पर क्या अंकित रहता है?
तो इसकी मेडल में जो है पीपल के पत्ते के आकार पर सूर्य का चित्र अंकित रहता है, ठीक है। चलिए बी वाला आपका बिल्कुल करेक्ट हो गया। चलिए निम्न में से एक मेघालय राज्य की राजधानी है, मणिपुर की इम्फाल है, असम की दिसपुर है, आइजोल कहाँ की है? मिजोरम की है, शिलांग मेघालय की है। 41 का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। वर्ल्ड वाइड वेब ये नहीं है, वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड के लिए संकेत लोगो बताना है आपको, ये दूसरा प्रश्न है। वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड के लिए लाल पांडा को लोगो बनाया गया है, ठीक है, किसको? लाल पांडा को। 42 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए बहुत ही अच्छे, ऐसे ही आप लोग जवाब दें, फटाफट वीडियो को लाइक कर दो, बहुत ही कम लाइक है अभी। बोक्सा टाइगर प्रोजेक्ट भारत के किस प्रदेश से संबंधित है? बोक्सा टाइगर प्रोजेक्ट भारत के किस प्रदेश से संबंधित है? ये पश्चिम बंगाल से संबंधित है, ध्यान रखना बोक्सा टाइगर प्रोजेक्ट। 43 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारत के भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में कौन सा या प्रदेश या केंद्र शासित जो है प्रदेश भाग लेते हैं? तो दिल्ली और पुदुचेरी भाग लेते हैं इसमें, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न ये है, प्रतिचक्रवात शब्द का प्रयोग प्रथम बार किसने किया था? 45 को जवाब दें, प्रतिचक्रवात शब्द का प्रथम बार प्रयोग किसने किया था? तो इसका प्रथम बार प्रयोग किया गया था एफ गैल्टन के द्वारा। 45 का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। एम आर आई का फुल फॉर्म बताना है, एम आर आई का विस्तृत रूप क्या हो जाएगा? मैग्नेटिक रेसोनेंस इमेजिंग हो जाएगा, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। निम्न में से कौन सा विटामिन जो है पानी में घुलनशील होता है? तो देखिए विटामिन बी और विटामिन सी ये पानी में घुलनशील होते हैं, और vitamin A, vitamin D, E, K ये आपके जो है वसा में घुलनशील होते हैं। तो यहाँ पे पानी में पूछा गया था, तो आपका जो है ये वाला विटामिन सी वाला आपका सही हो जाएगा, यानी कि बी। 47 का बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए, किस उद्योग को उद्योगों का आधार कहा जाता है? किस उद्योग को उद्योगों का आधार कहा जाता है? तो ये कहा जाता है लौह उद्योग को। 48 का ये आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। देना बैंक तथा विजया बैंक का विलय किस बैंक में हुआ था? देना बैंक तथा विजया बैंक का विलय किस बैंक में हुआ था? तो यह था बैंक ऑफ बड़ौदा में। 49 का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारत का अंटार्कटिक में द्वितीय स्थायी स्टेशन जाना जाता है। ऑप्शन देख लीजिए, लास्ट प्रश्न है ये, एक बार फिर से प्रश्न देख सकते हैं कि भारत का अंटार्कटिक में द्वितीय स्थायी स्टेशन जाना जाता है मैत्री से, ठीक है। चलिए बी वाला आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए शो फ्रेंड्स, ये थी आज की जीके जीएस की क्लास। कैसी लगी क्लास कमेंट बॉक्स में अपना छोटा सा फीडबैक जरूर दीजिएगा, और 50 प्रश्न में से आपके जितने भी प्रश्न सही हुए हों कमेंट बॉक्स में नाम स्कोर भी आप लोग जरूर बताइएगा। और भी क्लासेस देखनी है, जैसे आपको Hindi की और भी क्लासेस देखना है, प्रैक्टिस सेट की या प्रीवियस ईयर पेपर्स की वीडियोस देखना है या टॉपिक वाइज क्लास देखना है, तो आप लोग प्ले लिस्ट में जाएँ, जीके की भी क्लासेस मिल जाएंगी, करंट अफेयर की भी क्लासेस मिल जाएंगी, रीजनिंग की भी क्लासेस आपको मिल जाएंगी एंड कला वर्ग की भी आपको जो है क्लासेस मिल जाएंगी। तो जाके देखिए प्लेलिस्ट में आपको सारी की सारी क्लासेस मिल जाएंगी। इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, लाइक करें वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस बार सरकारी सीट लेना है तो ओके। चलिए मिलते हैं अगली क्लास पे। Thank you so much, thanks for watching.